गुड मॉनिक ओल फ्यू मेरे उंत्रपाथी मिर्शा सगी क्लास में जैसे कि आप लोगा पेपर होने वाला है आज हम लोग एडीव बीएड वन जीरो नाइन एका जो कि आपका फंडामेंटल इंक्लूसिव एजुकेशन है उससे संबंदित हम कोश्चन को करेंगे और यूनिट वाइज हर एक कोश्चन को करेंगे इसमें मैं आपको बताऊंगी कि समा विश्चिशा क्या है उससे संबंदित क्या क्या पढ़ना है आपको और साथ मैं आपको विश्चिशा संबंदित चीज़ों को देखेंगे last में हम इससे ही संबंदित questions को भी देखेंगे इसलिए आप लोग वीडियो को शुरूर से लेकर last तक जरूर देखिए आपको हर एक चीज complete होगा सबसे पहले आप इसकी theory समझीए उसके बाद से उसकी questions को देखेंगे हम लोग चलिए start करते हैं इसे बहले मैं एक चीज और भी आपको बता दू जैसे कि आप लोग मांगते हैं एक particular subject या particular आपका कोई topic रहता है तो आप मेरे playlist से जुड़ सकते हैं और आपको i-card पर भी दिख जाएगा जो चीज बेशे आपको पूछनी है और आपको description box में मिल जाएगा playlist में आपको हर एक topic आपको मिल जाएगा चलिए start करते हैं आज हमारा है inclusive education सम्मदित और आपका spiritual education से सम्मदित सबसे पहले आपको पता होंचे inclusive education है क्या समावेशी शिक्षा का अर्थ होता है सभी के लिए सिक्षा यानि जो चात disabled है और जो समाने बच्चे है उन दोनों को एक साथ पढ़ाना ही समावेशी शिक्षा है जिसमें आपका समावेशी शिक्षा में आपके वो लोग भी include होते हैं जिसमें आपके मलीन बस्तियों के बच्चे आ सकते हैं आपके जो अनुसिचीज जाती है अनुसरिज जाती है उन वो बच्चे भी आ सकते है श्रमिक के बच्चे भी आ सकते हैं जो लिवर वाले बच्चे होते हैं रोड साइड जो बच्चे रहते है उनको भी इन सब को हमें समाविय शिक्षा में इकलूड करना है यानि समावे शिक्षा इन लोग ले भी है जो आर्थिक रूप से शिक्षा ग्रह्न नहीं कर पाते हैं उसको हम शिक्षा दे पाएं इसके बाद से आप देख सकते हैं कि समावे सिक्षा में क्या मैंने उपको बताया कि समान विद्धाले में जो परिस्तिती है उसमें कुछ तक्नीक लगा कर कुछ उपकरण या उपागम के द्वारा हम ऐसे प्रियोक कर सकते हैं कि विसिक शिक्षा वाले बच्चे भी जो यानि विसिस डिसेबल बच्चे हैं वो बच्चे भी आसानी से शिक्षा को ग्रहण कर पाए और उनकी शिक्षा ग्रहण करने में सुगमता प्राप्त हो पाए ठीक है इसके बाद से हम ये भी कह सकते हैं कि शिक्षा प्र जिसमें सभी चात्रों को बिना किसी भेदवाव की सीखने वज सिखाने के असमान अफसर दिखे जाते हैं। किसी शिक्षा को यहां से प्रारम कर दिया गया। कर सकते हैं। कि ताकि उनको जो शिक्षा है वो ग्रहन करने में अराम हो। इसके बाद से हम संचार के माध्यों के द्वारा भी समावी शिक्षा को बढ़ा सकते हैं। बच्चों का उससा बढ़ा सकते हैं। उसमें दिड़ता आत्मिश्वास इनको भी हम उत्पन कर सकते हैं। बच्चों में creativity जाग सकती है अगर हम उने motivate करें। इसके बाद से हमारा आता है इनकी परिभाशा है यानि समावी शिक्षा की परिभाशा है। सबसे पहले हम Leeman और Wallman के बारे में बात करते हैं। Leeman और Wallman ने 2001 में समावी शिक्षा के संबंद में परिभाशा दी। इसके बाद से हम ब्लूत और Enosco की बात करें तो उन्होंने 2000 में समावी शिक्षा संबंद परिभाशा दी। इस्थानिय विद्यालों की संस्कृती पाठिक्रम तता समुदाय में छात्रों की बर्ती पती भागिता को बढ़ाना तता उनके अपवर्जन को घटाना शिक्षा में समवाईश के रूप में परिभाशित किया है। इसके बाद से हम और भी सारे जो भी है परिभाशा है वो भी आप लो हम देख सकते हैं। इसके बाद से हम देखते हैं इनके उद्देश की बात करते हैं। इसके बाद से दूसरा हम पॉइंट देख सकते हैं। इसके बाद से हम देख सकते हैं। तो किसी एक छेत में भी विशिस्ट योगता उनकी हो सकती है। तो इसमें भी ध्यान देना जरूरी है। इसके बाद से सभी के लिए समान अफसर दिये जाना। यानि समावी शिक्षा का अर्थी होता है कि किसी भी वरका बच्चा है तो वो आप उसमें शिक्षा हम दे सकते हैं। समान सभी लोगों के लिए समान अफसर दिये जाने चाहिए समाविशे शिक्षा का जो सिक्षन रननिती है पाटे करम है शिक्षन विदी है प्रविदी जो की method और strategy है इस प्रकार से आपका flexibility होनी चाहिए कि बच्चा कोई भी बच्चा शिक्षा से वंचित नरा पाए जैसे जो बच्चा है जिसकी जो छमता है योगिता है उसी प्रकार से उसको शिक्षा दी जाए याई चाहिए वो शारी रूप से मानसिक रूप सी है समाजिक रूप से भी कमजोर है अक्षम है तो हम उसे ऐसी सुविधा दे जिसे वो शिक्षा ग्रण कर पाए इसके बाद से आपका आता है समाजिक्ता की भावना का विकास आपको पता है जो निशंक्त बच्चे होते हैं जो अक्षम बच्चे होते हैं वो समाज में अपने आपको सर्वाइब नहीं कर पाते हैं तो उन बच्चों के लिए भी हमें मैत्रिपूर जो सहियों की भावना होती है वो होनी चाहिए इस प्रकार से क्या होता है कि वातवरण से बच्चे भी स्वयम के स्वयम को समाज का ही एक अंग मानने लगते हैं नहीं तो वो आत्म निर्भन नहीं बन पाते हैं उनको कुछ को जाती है ताकि वो भी सर्वाइफ कर पाए समाज में इसके बाद से आपका आता है अशक्त व बादित बालकों की छंताओं का विकास इसमें आपको पता है कि बालक समाज का एक अंग है उसमें भी कई योगता कोई कोशल पाए जाते है वो भी इसमें स्किल्स पाए जाते है इसलिए समाई शिक्षा के माध्यान से इन बच्चों की छंता और योगता का विकास किया जाता है ठीक है? इसके बाद से हमारा आता है आत्म विश्वास और आत्म सम्मान का विकास करना और बैसे बात है कि ये बच्चे जो डिसेबल्ड है वो अपने आपको आत्म विश्वास नहीं बना पाते हैं आत्म सम्मान ढूनते हैं जो आपके जर्नल वच्चे हैं जो आपके समाने बच्चे हैं उन लोग की तरफ बनना चाहते हैं तो उनका आत्म विश्वास कहीं न कहीं डगमागाया होता है, तो उसे मोटिवेट करना पड़ता है, ताकि बच्चे अपने आत्म सम्मान के लिए कारे कर सकें, इसके बाद है आपका चुनोतियों के लिए तयार करना, आपको पता है, जो प्रतिभाशाली बच्चे होते हैं, वो चुनोति के लिए हमेशा तयार रहते हैं, तो हमें समाविशी शिक्षा स्वाम में एक चुनोति पुरकार है, आपको पता है, समाविशी शिक्षा क्या है, स्वाम में एक चुनोति पुरकार है, इसलिए सभी बच्चों को एक कक्षा में एकी छत के नीचे, एक समान शि जीवन व्यतित करने के लिए उनको यहां पर तयार करना है इसके बासे हमारा आता है अक्षमता से समर्था की और ले जाना आपको पता है समाविशी शिक्षा में असमर्थ बच्चों को समाने बच्चों के साथ शिक्षा प्रदान की जाती है तो ऐसे बच्चे यदि समाने ब मोटिवेट नहीं होगा, तो वो कोई भी काम सही तरह से नहीं करेगा, क्योंकि वो, मैं एक, अगर मैं एक टीचर हूँ, तो मैं एक स्टूमलस हूँ, उनके लिए, अगर मुझे स्टूमलस आप में को देख रहे हैं, तो आप अनुकरिया करते हैं, और मेरे लिए आप एक नुकरिया करते हूँ, यानि कि आपको मैं पढ़ाती हूँ, तो इसका मतलब है कि हम दोनों का मोटिवेशन ज़रूरी है, समाजिक विशेष्टाओं की बात करें, तो इसमें आपकी बहुत सार विशेष्टा आया जाती है, जैसे sense of community, यानि कि समुदाइक तक की भावना, स इसमें आपका क्या होना चे भाईचारा, अपनापन, ये आपको समाजिक भावना का विकास कराता है, इसके बाद से समान दिस्टी कूर, अगर मेरा दिस्टी कूर ही सही नहीं है, यानि कि स्टेक होल्डर बोलते है न जो, मेरा अगर दिस्टी कूर ही सही नहीं है, तो मैं विशिश्ट अवश्रता बच्चों की बात करें तो उनकी समस्यां बहुत सारी होती है उनका एक उनके लिए एक बहु अनुदेशात्मक टोली का गठन किया जाता है यानि कि उनको इंस्ट्रक्शन दिया जाता है बहुत सारी इंस्ट्रक्शन जिसमें विद्याले और समधार दोनों ही सद्धिसे के रूप में कार करते हैं और दोनों ही उन्हें मोटिवेट करते हैं कि आप अपने प्रॉब्लम को खुद सॉल्व कर पाएं इसके वाद से आप काता है अभी भावक साज़ेदारी पेरेंट्स का इसमें भागिदारी बहुत ज़रूरी है अगर पेरेंट्स उन्हें मोटिवेट करते हैं क्योंकि पेरेंट्स को समारिशी समू का एक सद्धस से बनाया जाता है जिसमें वा अपने बाल को क्या शक्ताओं और क्रिया कलापों को सही तरह से बता पाता है अगर पेरेंट्स पहले ही बता देते कि मेरे बच्चे में ये कमी है तो टीचर उसके बारे मैं ध्यान देता है पहले से ना बताया हो तो हम बच्चों को क्या पता, बच्चे को बच्चों के बारे में गलस सोचे इसलिए कई बार होता है, जो back benches होते हैं, धीरे से समस्ते हैं, slow learners होते हैं, तो उसमें क्या होता है, parents पहले बता कि न जाते हैं, तो हम लोग उनको डार देते हैं, या फिर उन पर ध्यान नहीं देते हैं, अगर parents बता देते हैं, कि इसमें ये कमी है, slow learners है, तो हम लोग उन पर क्योंकि टीचर, special teacher की जोद परती है, विशेश बच्चों के लिए, अगर हम विशेश बालकों की बात करें, तो उन्हें एक specific, specific teacher की जोद परती है, ताकि वो हर तरह से guide कर पाए, उन्हें motivate कर पाए, इसके बाद से आपका आता है, website विक्ति की साजिदारी, अच्छे सोचते हैं, वहां तक पहुचना, एक specific teacher ही कर पाता है, तो वो आपको बता पाता है, कि आप कोन सा website चुने, इसके बाद से आपका आता है, समस्या, जो छात्र समस्या समाधान करता की रूप में कारे करना, यानि कि एक teacher एक facilitator की रूप में काम करेगा, उन्हें जो छात्र को प्रॉब्लम आ रही है, वो teacher क्या करेगा, उन्हें सिर्फ facilitate करेगा, उसे मार्ग दर्शन देगा, facilitate का मतलब बता है, मार्ग दर्शन करना, ठीक है, इसके बाद से और भी चीज़े, जैसे शिकक्षा में इस्तेवा प्रदान करना, लचीला पन, flexibility बहुत जरूरी है, बच्चा कहां पर उसको क्या चीज़े change करने, कौन सी method यूज़ करना है, कौन सी strategy change करने, जिसके द्वारा बच्चे की छमता योगता के निसार मैं इसको समझा पाऊं, तो लचीला पन होना जरूरी है, flexibility होनी जरूरी है, इसके वाद से आपका आता है sex section, sex section जब समाने शिक्षा और विस्षिस शिक्षा दोनों के लिए शिक्षियों के समस्या समधाने सहयोग लिया जाता है, तब उनके पास बालकों को देने के लिए बहुत से उपलप्त, बहुत से ऐसे समस्याइं होती हैं, जिनको उपलप्त कराया जाता है, जिससे उन्हें लाब भी मिलता है, यानि की टीचर्स आपको एक समस्या देते और दोनों मिलकर, जो विस्षिस वालक है और जो समाने वाले, वो दोनों ही मिलकर कारे को करते हैं, तो इसमें टीचर का क्या सही होगता है, एक फैसीलेटर के रूप में कार करता है, इसके बाद से अगर हम इनकी विशेशता है इनका उद्देश ये सब कुछ देख सके है तो अब्यसी बात है कि बाधाये भी होगी यानि कि समाविशी शिक्षा में बाधाये हम बात करें तो सबसे पहले शिक्षक प्रशिक्षन का अभाव होता है Lack of Teachers Training समाविशी शिक्षा को सफल बनाने के सबसे पहले बाधा है कि शिक्षकों के प्रशिक्षन का अभाव होता है इन टीचर को प्रशिक्षन नहीं दिया जाता है तो वो सही से ट्रीट नहीं करते हैं बच्चों के साथ इसके बिना शिक्षक अपने को कख्षा पढ़ाने के लिए सक्षप सही महसूस नहीं करते हैं अगर आप एक normal teacher से बात करें कि वो specific students को पढ़ाए तो वो possible नहीं है बहुत हद तक possible नहीं है थोड़ा बहुत उसे motivate कर सकता है पर एक specific अगर teacher हो तो उसे अच्छे तरह guide करता है इसलिए आपका सिक्षर प्रशिक्षन का अभाव देखा जाता है फिर आपका समाने सेक्षिक कक्षा जो general education classroom है वैसे तो प्रते एक व्यक्ति समावेशन के सिधान से सहमत है कि समावेशन के लिए समाने कक्षा को त्यार करना भी एक बात है क्योंकि हमारा समाने कक्षाओं में समाने सुविधाओं का भाव रहता है जैसे कि आपका विविधा वशावति पूर्ति नहीं हो पाती है आपके teaching age सही तरह नहीं है जो बचो को समझ में आने में दिक्कत होती है जनल आपका समझ है जो IQs जनल का है 90 और जो प्रदिवाशालि बच्चे 140 वो समझ सकते हैं जो मानसी रूप से मन्दित बार्चे है इन बच्चों को समझUI है या फिर आपका बोधिक रूप से मन्दित बच्चे है तो इन बच्चों को समझने में दिक्कत आती है उसके बाद से सहयोगी कार्मचारियों का अभाव यानि कि lack of supporting staff आपको पता है समभशी शिशा को सफल बनाने के लिए आपको बहुत सारे कर्मचारियों का सहयोग चाहिए परन्तु विद्यालों में ये सब ऐसा नहीं होता है कई बार होता है कि वो लोग रूची नहीं लेते हैं विसिश बच्चों को पढ़ाने में क्योंकि उन्हें लगता है कि इनको पढ़ाना बहुत ही एक हार टास्क है या फिर बच्चों को पढ़ाने में दिक्कत आ रही है, तो इसके लिए क्या होता है, प्रशिक्षन के साथ उनकी हर समय उपलब्दा सुनिश्चित करने के लिए सहयोग प्राप्त किया जाता है, तो यह नहीं मिल पाता है, तो भी दिक्कत आती है, यह अब पढ़ने में दिक्कत आती है, पार्टे करम का निर्मार करते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए, कि पार्टे करम लचीला हो, यानि फ्लेक्सिबिल्टी हो, उपियोगी हो, यानि वो अपने जीवन में आगे इन फ्यूचर उनको काम में ला सके, और समाने और विश्चि और समाने बालक, दोनों ही मिलके पढ़ रहे हैं, दोनों में सहयो की भावना आ रही है, समाजिकता की भावना आ रही है, फिर आपका एक दूसरे को समझने की भी, जैसे कुछ लोग होते हैं जर्नल को, स्पेसिफिक बच्चों को नहीं समझना चाहते हैं, पर वो चीज़े इन में आती है, दोनों में मिल-मिलाव होता है, तो ये सब चीज़े हम लोगों देखने को मिलता है, फिर भी ये सत्य है कि यदि शिक्षा पार्टे कर विदियो में सुधा नहीं करता, तो इन बच्चों के आवश्चता को हम सेक्षिक रूप से पिश्रे जाते हैं, इसके हम सब जानते हैं कि समज़े शिक्षा में हर समय, हर तरह के बच्चे, यानि कि हर तरह के बालक शिक्षा गरंड करने आते हैं, जिसमें कुछ बालक ऐसे होते हैं, जो स्रवन बादित हो, वाचन बादित हो, लेखक बादित हो, या पठन से बहुत सरी पीछे हूँ, तो जिस इसके बाद से हमारी कुछ चीजे ऐसी हैं जो आपको पता होना चाहिए, जैसे शारिग अपंगता और बादिता और समर्था में अंतर की बात करें, तो अगर शरवन बादित बच्चे हैं, तो उसमें क्या इंपेर्मेंट हो सकता है, इंपेर्मेंट, डिसेबिल्टी और अगर हम शरवन बच्चों की बाद करें, तो कान रचना का शर्दिगर्स्त होना, जैसे कान के परदे में छेद होना, यह क्या है? इंपेर्मेंट है, यानि कि बादिता है, बादक पैदा कर रहा है, और ध्वनी गरहन करने में कठनाई, यानि कि डिसेबल्ड है, यानि वो इक डिसॉर्डर है, वो ध्वनी को समझ नहीं पा रहा है, उसके बाद से हैंडिकेप्ट की बाद करें, तो समानेता सुनने में असमर्थ होता है, यानि शर्वन बादित में अगर हम हैंडिकेप्ट की बाद करें, तो समानेता सुनने में असमर्थ होता है, और अगर हम डिस दिश्टिबादित बच्चों की बात करें तो दिश्टिबादित बच्चों में आँका इंपेर्मेंट की बात करें तो मांश परिश्टिबादित की बात करें तो किसी विशेश वस्तु का आँक द्वारा प्रकाश की किर्णों का आपस में न मिलना अता प्रतिविन न बनना यानि बच्चे के सामने उसका प्रतिविम न बनना वो आपका disabled कलाता है पर अगर हम handicapped की बात करें तो एक प्रतिविम न बन पाने के कारण देखने में जो असमर्था और होने रगती है वो अपंगिता है यानि कि वो handicapped है उसके साथ हम अगर अस्थी की बात करें यानि शारेरी रूप से अस्थी अक्षम है तो उसकी बात करें तो उसमें हमारा impairment क्या है कि भूजा अत्वा पैर आदी से paralyze होना या शारेरिक असमानता का न होना आ समाता का होना और अगर हम उसी को इसमें बात करें disabled की बात करें तो disabled में आपका भूजा और पैर का इच्छा अनुसार वस्तू को पकड़ने या चलने में कटनाई होना जैसे पैन को वो सही तरह से नहीं पकड़ पा रहा है ठीक है वो चलने में कटनाई उत्पन हो रही है उसको तो यह आपका क्या होगा यह disabled है पर अगर हम अगर हम handicapped की बात करें तो handicapped में अन्य बालकों की समान हाथ या पैर को का रहे हैं तो प्रियोग करने में कटनाई हो रही है यानि अपने हाथ और पैर का सही तरह से वो कार्म नहीं कर पा रहा है तो आपका वो क्या हुआ अपंगिता हुआ ठीक है नहीं पाता, मेंटली रूप से डिटायर्ड है, तो उन बच्चे को दिक्कत आती है, वही हम अगर बात करें, हैंडिकेप्ट की, मांसिक रूप के बच्चों की, तो उन में आपके अन्य बालकों के समान वेभार करने में अयोग होता है, यानि कि विमूर्द और काल्पनी प् करने में कठनाई उनको आती है, ठीके, कॉंसेप्ट को वो समझ नहीं पाता है, कि क्या मैं पताना चारी है, इसके बाद से हम अगर अधिकम असमर्द की बात है, यानि कि लर्निंग में अगर डिसेबल्ड है, तो हमारा क्या होगा, जैसे कि हम इसमें अगर बादिता की बात करें, तो आपका मानसी का सुचारी रूप से कारें नहीं कर पाना, जैसे आपका उंगलियों का कारें नहीं कर पाना, ठीके ना, उंगलियों से सही तरह से काम नहीं कर पारें, जो आप समझ रहे हैं, मेंटरी रूप से उसको लिख नहीं पारें, लर्निंग नहीं कर पारें उसको learn नहीं कर पारे, समझ नहीं पा रहे हैं वहीं हम अगर आपको disabled की बात करें तो कि अवर लिखने समझने में कठनाई होना समायनता बोलने और पढ़ने में असमर्थता होना वो आपका disability में आ जाएगा ऐसी आपका अपंगता की बात करें तो उसमें अन्य बालकों की समान पढ़ने और लिखने में असमर्थता होती यानि बच्चे एक line को दूसरी line में पढ़ने लगते हैं एक line पढ़ रहे, एक line छोड़ देंगे, दूसरी line पढ़ेंगे या फिर शब्दों का सही चयान करेंगे लिखने में आपको जब शुर्टलेक बोलते हैं तब जो लिखते हैं वो भी गलत लिखते हैं जैसे आपको छोटी की, बड़ी की मातरा, बड़ी उकी, छोटी उकी मातरा इन सबके भी गलतिया करते हैं तो यह असमर्थी यानि अधिगम learning से disabled होते हैं इसके बाद से हम विशेष्ट बालों की बात करें विशेष्ट बालों को हम कई तरह से classification कर सकते हैं विशेष्ट बालों होता क्या है, पहले तो आपको यह पता होना चाहिए विशेष्ट शिक्षा आपको पता है, उन बच्चों को दी जाती है जो शिक्षा को समाने बच्चों के शारेरिक, समाजिक या फिर मानसिक रूप से छेतरों में कुछ प्रिथक होते हैं जैसे हम विशेश आउश्टतारा बच्चों को अलग विद्यालों में विशेश धंग से पढ़ा रहा जाता है वो शिक्षा हमारी क्या होती विशेश शिक्षा जैसे कि विशेश शिक्षा को उनकी योगिता, मानसिक छम्ता, सिर्जनात्मक्त, जैसे क्रिटिविटी है और शारेरिक सित्यों के अधार पर ही वर्गिर कित किया जाता है इसमें आपके पांच चीजे हैं, वो चीजे आप याद रखेंगे, जैसे प्रतिभावान बालक प्रतिभावान बालक के आपको पता है कि बौधिक स्तर समाने से उच होती है यानि कि उससे अधिक होती है, प्रतिभावान के 140 IQ है इसका जो विशेष्टा है, इसको आप समझ लेंगे कि इसमें सीखने की जो छमता है, वो समाने से अधिक होती है इनका बौधिक स्तर समाने से अधिक होता है उनमें क्रेटिवटी की प्रविती होती है यानि कुछ नया करने की उनमें प्रविती होती है उसके बाद से इनकी रूचिया और योगिता का जो स्तर है वो समाने से अधिक होता है और ऐसे बालक चुनोती सुकार करने के लिए हमेशा उस सुक्रत है तो यह कुछ करेक्टिस्टिक्स है इसको भी याद रखेंगे इसके बाद से जो मंद बुद्धी बालक होते वो समाने की तुला में कम होते है उनकी बुद्धी लब्दी क्या होती यह सत्तर से नीचे होती है यह अधिकम स्तर इनका समाने से कम होता है इनकी रूचिया योगिता का जो अधार है उसको हम पहचाना जा सकता है क्योंकि वो समाने से भिन होते हैं क्योंकि इनकी रूची योगिता कुछ कम होगी समाने से कम होगी तो हम इसको पहचान सकते हैं सार्फ में इनकी आयू के अनुरूप दिये गए कारे को पूर नहीं कर पाते हैं जैसे आपको दिखते हैं ricanesनाप कि बच्चों की हाई तो बढ़ रही है उमर तो बढ़ रही है पर उनका जो आईकू है बहुत कम है तो इससे भी हम सकते हैं कि बच्चे में मांसिक मंदता आती है इसके बाद से भिन जो मौखिक संचार बालक है जैसे बोलने में दिक्कत आ रही है तो ऐसे बालकों के संचार चमता समाने से कम होती है बोलने में दिक्कत आती है वे अपनी जो अभिविक्ति है जो बोलना चाहते है उसमें धारा प्रवा नहीं होता और साथ साथ वो प्रभा नहीं आता समस्छ उनाई नहीं देता तो ये सब चीजे भी हमारी मौके संक्षार वालम काते हैं इनको भाषा इदिस्टी से आं माना जाता है एक तरसे हम कह सकतते हैं कि वह हम्त आ anf र capture आहीक है स्काव ब्लैक बोर्ट पर लिखी है उसको वह सही तर से देखनी पारे गलत लिख रहे हैं देखकर भी गलत लिखते हैं तो वह दिस्टी विकलांकता के लक्षन है अगर हमारे शिक्षक के जोर से बोलने पर भी छातर नहीं सुन पाता है तो वह कौन सा अक्षमता होगी आपकी के अकरण से बहुत लिखनात में देखने के तो यह दिकता है तो यहंजी कर देख़क है तर समाने चातर के आप लोगों लिखा हुआ है बस आपको पढ़ने की जोट है आप लोगों इसको देखिए प्लेलिस से जूट जाईए और हर एक टॉपिक को आप क्लियर कीजिए ठीक हम लोगों इसको रिवाइस कर लेते हैं बौधिक रूप से भिन भालक इसमें कौन-कौन से लोग आएंग चीरकालिक बिमार या शतिपूर्टी स्वास्त फिर आपका श्रवन्च छतियूक्त और दिस्टी चतियूक्त या फिर बहूलविकलाग जो कि मल्टी हैं उनको हम किसमे लाते हैं शारी рьूपसिक भिन भालक में इसके बास से बहूल विकलाग भी आपका किसमे आता हैं मौकि संचार की भीन बालक में आपका वाक्षतिय। और भाषा विकला। मैंने आपको बताया है ना बोलने में कटनाई और भाषा को समझने में कटनाई आपकी मौकि संचार में आता है। यानि आपको लर्निंग करने में दिक्कत आ रही है। सांस्कृति रुप से अल्प संखिया। फिर लास्ट में आपका आता है वन्चन के अधार पर भिन बालक जो किसी चीज़ से वन्चित हैं उनके अधार पर भी बच्चे आते हैं। यह सब किसाब आपके डिसेबल यानि क लिटा है। तो बच्चा अपने इमोशनस को रोक लेता है। समाने बच्चे क्या करता है। रोक लेता है। आप मुझे डाटा हो गए नहीं ना. पर जो डिसेबल बच्चे हैं वह अपने इमोष्यों को रोक नहीं पाते हैं। यह हमारे क्या हैowing इमोशन को रोकता है यह हमारे activities के आद इमोशन को रोकते हैं पर जो अस्थीर बच्चक है जो आपके अक्षम बच्चे है वो ऐसा नहीं कर पाते हैं आपने emotions को रोक नहीं पाते हैं अपने समय को पून रूप से बहुत अच्छीता पड़ा है इसको आप विजगूल देख लेंगे डिटेल में और मैनेजर पड़ा है उसको भी आप देखेंगे इसके साथ से हम लोग कोशन भी करेंगे इसको भी ध्यान रखेंगे इसके बाद से आपको कुछ रास्टे संस्थान भी याद होने चीए जैस से रिवाइस कर दे रही हूँ दिस्टी विकलांगता का रास्टे संसान आपका देहरदुन में मांसिक विकलांगता का रास्टे संसान आपका सिकंदराबाद में हड़ी विकलांगता का रास्टे संसान आपका कोलकाता में और शरवन विकलांगता का अलीवे वर जंग रास को जो कि आपके descriptive question होते हैं उसको देखेंगे उसके वास हम objective question देखेंगे कम सबसे पहला question आपको पता होना चाहिए कि समाज़ी शिक्षा क्या है उससे आप क्या समझते हैं फिर आपका समझी शिक्षा का संप्रत्य को सपस्ट कीजी ऐसा भी concept को सपस्ट कीजी ये भी question हो सकता है फिर next question आपका बन सकता है कि समाज़ी शिक्षा में अध्यापक की क्या भूमिका होती है obviously बात है कि समाज़ी शिक्षा में एक teacher एक facilitator के रूप में काम करता है अगर विशिक्षा की बात करें तो इसमें question बन सकता है कि विशिक्षा से आप क्या समझते हैं प्रतिभा, अपन बालकों की चार विशिक्षा बताईए ठीक है यानि कि डिफाइन gifted child या characteristics बताईए मांसिक रूप से पिछले बालों को परिभाशित कीजिए अधियम और समर्थता क्या है learning disability क्या है समयगात्मक बुद्धी से आप क्या समझ सकते हैं फिर समयगात्मक यानि शिक्षा क्या है आपको पता है समवेशी शिक्षा होता है सभी के लिए शिक्षा वो एक ही स्कूल में आपको समाने बच्चे और विश्र बच्चे एक साथ पढ़ाना होता है पर एक ही शिक्षा क्या होता है एक ही स्कूल में समाने और विश्र बच्चे पढ़ते हैं पर त्यार करना इसके बाद से शारी विकलांगता क्या है आप इसे क्या समझते हैं ये कोशन भी बन सकता है और कुछ जैसे की शारी विकलांगता से आप क्या समझते हैं उप्चरात्मक शिक्षा क्या है मंद बुद्धी बाला की चार विशेश्टा बनेंगे इसके वाद से अब हमारे objective question आ रहे है, objective question आपको ध्यान से सुनेगे, शुरूर से लेकर लास्ता वीडियो ज़रूर देखना है, पहले आप descriptive देख लीजे, उसके वाद से आप objective question को देखिए, ताकि आप उन questions को कर पाएं, चलिए start करते हैं, सबसे पहला question आपका बनता है, इसका पहला option है, ऐसी सिक्षा वेवस्ता जहां केवल दिव्यांख बालक की शिक्षा का ध्यान दिया जाता है, दूसरा option है, ऐसी सिक्षा जो बच्चों को अच्छे गुडों का समवेश करता है, थर्ड है ऐसी सिक्षा विवस्ता जहां बच्चों की परिवेश में केवल सकरात्मक तत्मों का समावेश हो और लास्ट ऑप्शन है ऐसी सिक्षा विवस्ता जहां दिव्यांख और समाने बालक साथ साथ पर सके तो मैंने इसमें आपको बताया है कि जब आपके समाने बच्चे और विस्षिश परते हैं तो वह समावेशी शिक्षा होता है । येनि कि सभी के लिए शिक्षा तो इसका अंसर क्या होगा D दी इसका अंसर है ऐसी सिख्षा विर्सता है जहां दिव्यांक और समाने बालक साथ साथ पर सके वो समाविशी सिख्षा है नेक्स्ट कुशन है आपका समाई शिख्षा का महत्व है पहला ओप्षिन है छात्रों में सहनशिल्ता के गुड़ों का विकास दूसरा है आपके दूसरे के विक्तित के सम्मान की भावना का विकास थर्ड है मानव संसाधन का सही निर्मान और लास्ट है उपरोग सभी तो इसका अंसर है D उपरोग सभी पहला ओप्षिन है छात्रों के विचारों पध्यान दूसरा है दिव्यांकों की अभी पिर्णा का सिध्धान तीसरा है छात्रों के साथ कोई भेधवाव नहीं और लास्ट है छात्रों की व्यक्तिकाद विविन्ता का सम्मान तो इसका अंसर है B दिव्यांकों की अभी पिर्णा का सिध्धान ये इसमें नहीं इंक्लूडर है सम्मा विषिक शिषिषा क्या है कि छात्रों के वीचार जो वो आइडियार अउन पर ध्यान दिया जाए उन में कोई भेधवावना किया जाए क्योंकि हर एक बच्चा इंडिविजवल है तो उनका सम्मान किया जाए ये मिन इससे पहले कोईशन में देखा उसके वासे आप देख सकते दिव्यां की अभी प्रेणा के सिधान इसमें इंक्लोडर इसलिए नहीं है क्योंकि विश्ष्ट बच्चा अगर आगर अमने खुद से मोटिवेट नहीं हो सकता तो हमें मोटिवेट करना पड़ता है तो अभी प्रेणा के सिधानिस में इकलोड नहीं होगा इसके बाद से आपका question आता है समवशी शिशा का विशेश छेतर नहीं है पहला option है आदिवासी बच्चे दूसरा option है घुमंतू बच्चे तीसरा option केवल कामकाजी महिलाओं के बच्चे और last है गंभीर बिमारी से पीडिद बच्चे तो इसका अंसरा C जहां केवल लिख दिया only तो वो गलत अंसर होगा समवशी शिशा का विशेश छेतर आपका आदिवासी बच्चे है अनुसरी जाती, अनुसरी जाती घुमंतू बच्चे, श्रमिक के बच्चे अनुसरी जाती, दुसरा आपका वन्चित वर्ग, तीसरा है पिछला वर्ग और लास्ट है ये सभी तो इसका अंसर है D ये सभी अभी मैं आपको बता है विविटापूर्ण शिक्षारती का वर्ग यानि छेतर की बच्चे जाती अनुसरी जाती वन्चित वर्ग, फिर पि योजना, दूसरा निशुक शिक्षा, तीसरा चात्रवास और लास्ट है ये सभी, इसका अंसर एडी ये सभी, अगर हम विश्चिश बच्चों की बात करें, निर्धन बच्चों की बात करें, तो अबिस ही बात है कि जो मिड़े मिल बनाये गया है, वो उनी बच्चों के लि बात की गई, ताकि वहाँ पर रहके वो शिक्षक ग्रहन कर पाए, तो ये सभी इसका अंसर सही है, यानि कि डी इसका अंसर सही है, कोशन नमस सेवन है आपका अनुसूचित जाती और जन जाती वर्क के शिक्षारती के लिए कौन सी योजना है, लापकारी की बात कर रहा है पहला option है आगन बारी केंद्र दूसरा है सर्व शिक्षा अभियान तीसरा है मिड़े मील और लास्ट है ये सभी इसका answer क्या होगा D आप सभी को समझ गए है न अनुसुची जाती और जन जाती की बाहर करें तो उसमें आपकी कौन-कौन सी योजना है आगन बारी केंद्र जो कौन सा खोला गया है पहला option आपका प्राउंट शिक्षा केंद्र दूसरा अनुपचारिक शिक्षा केंद्र तीसरा A और B दोनो और लास्ट है शेक्षिंग आख्रक्षन तो इसका answer क्या होगा C A और B दोनो अगर हम अनुसुची जाती और जन जाती की शिक्षार्थियों क बात करें और उनके शिक्षन केंद्र की बात करें तो प्राउंट शिक्षा केंद्र जो कि आपका जो बच्चे नहीं पढ़ पाते जो लोग नहीं पढ़ पाते जादे समय जानी 20 साल के बाद पढ़ना चाहते हैं तो उनके लिए प्राउंट शिक्षा केंद्र बनाए गया ताकि बोलो क्या कर पाए, शिक्षा ग्रहन पर कर पाए, कमी रुपे में शिक्षा ग्रहन पर कर पाए, तो ये भी आप देख सकते हैं नेक्स्ट कोशन है आपका, कक्षा में एक छादर है, जो अक्सर शामपट पर लिखे शब्दों और अंकों को उल्टा लिखता है, साथ ही सीधी रेखा खीचने में स्वयम को अक्षम पाता है, उसमें क्या अक्षमता होगी? पहला है दिर्शात्मक्ट डिसलेक्सिया, दूसरा है आपका श्रवनात्मक्ट डिसलेक्सिया, तीसरा है आपका काईनेस्थिक डिसलेक्सिया, और लास्ट है आपका बी और सी दोनो, तो इसका अंसर क्या होगा? बी और सी दोनो, इसमें अंसर क्या होगा? जिकत हो रही है तभी तो वो शैंपट पर लिखे शब्दों को उल्टा लिख रहा है उसके वाद से C आपका क्यों होका काइनेस्थिय यानिकि उसको लेखा जो खीच रहा है उसके बॉडि से संबंदित आपके मुव्मेंट से संबंदित होता है काइनेस्थिक दिसलक्सिया तो वो भी आपका इसमें आएगा यानिकि B और C इसका आणसर सही होगा नेक्स्ट destru function है जिस कैलकुलिया का संबंद है पहला है गड़तिय अक्षमता दूसरा है दिश्र्य अक्षमता तिसरा है भाषाई अक्षमता और लास्ट है काइनेस्थिक अक्षमता इसका आंसर है A गडिती अक्षमता से इसके बाद से जैसे आप ग्राफिय के कोई दिक्कत है लिखने में संबन देता है तो ऐसी भी चीज़े आपको याद होनी चाहिए नेक्स्ट कोशन है आपका एक अक्षा में स्क्षर के दौण अध्यापक पाता है कि एक चाहत वैसे तो समान दिखाई देता है लेकिन वह गडित से भागता है अध्यापक के अनेक प्रयास के बाद भी वह गडित करने को त्यार नहीं होता तो आपके अनुसार क्या सरवाधिक संभावित हो सकता है पहला option है चात्रों को dyslexia हो सकता है दूसरा है चात्र dyscalculia से ग्रसित हो सकता है तीसरा है चात्र में अभी पिर्णा की कमी हो सकती है और last है उसे गडित की उप्यूगता ही नहीं पता है तो इसका answer क्या होगा? B, चात dyscalculia से ग्रसित हो सकता है बाधाकारी तत्व क्या हो सकता है पहला option है लोगों की मनोविर्थी दूसरा है मातापिता का असही होई व्यवहार तीसरा है सरकारी योजना में कमी और लास्ट है शिक्षोक का अनिक छुक व्यवहार तो इसका अंसर जाए होगा लोगों की मनोविर्थी समाने बच्चों के लिए अलग सोच रखूं तो वहीं पर आपको दिख जाता है वो बाधा उत्पन करता है यानि समय विश्य शिक्षा का अर्थ क्या होता है सभी के लिए शिक्षा यानि पक्षपात नहीं करना बेदभाव नहीं करना तो हमारी मनुवर्थी अच्छी होनी चीए हमारी सोच अच्छी होनी चीए तो बाधा उत्पन नहीं होगी अगर हमारी सोच अच्छी नहीं होगी तो बाधा उत्पन होगा ही नेक्स्ट कोशन है आपका विशेष शिक्षा विवस्ता का मुख्य उदेश क्या है पहला है चमता विकास करना दूसरा है शिक्षा केंद्र खेलना तीसरा है आपका छातरवास की विवस्ता करना और लास्ट है केवल दिस्टी बादितों के लिए शिक्षा देना तो इसका अ नि division अबन जया नहीं रहाओं को को कुषिक्षा सबना था तो इसे सिरे विश्यंच प्रात्मिक भी शल, कि अनुब मैं नहीं तो सब्सक्राइन आए जूच़ फॉन जरे गाएं testimonies तो इसका अंसर D है, ये सभी, विशेक शिक्षा विवस्ता की बात करें, तो इसमें धाराओं में कौन समन्दित है, इसमें प्रात्मिक शिक्षा भी आती है, और चारिक फॉर्म एजुकेशन भी दिजारी और इन्फॉर्म भी एजुकेशन दी जाती है, नेक्स्ट कोशन है, निम्न में कौन समावेशी शिक्षा विवस्ता के प्रमुक उद्देश में शामिल है, पहला है छमता विकास, दूसरा है भावना विकास, तीसरा है आत्म निर्भर बनाना और लास्ट है ये सभी, तो इसका अंसर क्या होगा, D, ये सभी, समावेशी शिक्षा में विवस्त स्तर, दूसरा है मदिमिक स्तर, तीसरा है उच्छ स्तर और लास्ट है यह सभी इसका आंसर है कि इसका आनसर है उसका अश्थ स्थ्य जागे है इस्लिए मेंश्ट व्यक्ति थी अधिनिय की बात करता है पहला है समान अफसर दूसरा अधिकार संरक्षन थर्ड है पूर्ण भागिदारी और लास्ट है यह सभी तो इसका अंसर होगा डी यह सभी निशक्त वेक्ति अधिनियम 1995 यह याद रखना है कब है इसका डेट 1995 अक्षम वेक्ति के हांगरा प्रकार की बात करें तो इसमें समान अफसर देना चाहिए अधिकार संरक्षन जैसे आप लोग को पता है डिसेबल बच्चों के लिए अरक्षन दिया जाता है तो वो चीज़े इसमें अपूर्ण भागिदारी यानि सबको शिक्षा लेने का अधिकार है तो यह भी इसमें इंक्लूइड है ने जैसे चोदा वर्ष दूसरा ओप्षन है छैसे सोला वर्ष थर्ड आपका 18 वर्ष और लास्ट जीवन परियान तो इसका अंसर क्या होगा सी 18 वर्ष निशक्त विक्ति अधिनियम 1995 में आपका 18 वर्ष तक के बालक की निशुक शीषा की विश्टा की गई है नेक्स कुशन निशक्त बेदियादिनियम 1995 में किस दिव्यांग के लिए केवल एक भाषाई शिक्षन की विवस्ता की बात की गई है? पहला option है श्रवन शक्ति हरास, दूसरा है वाचन शक्ति हरास, थर्ड है मांसिक दिव्यांगिता और लास्ट है दिस्टी बादिता. तो इसका अंसर है श्रवन शक्ति हरास, अगर हम एक भाषाई शिक्षन की विवस्ता की बात करें तो श्रवन शक्ति जब वो सुनेगा ही नहीं तो वो सही तरह से बोल नहीं पाएगा, तो इसलिए भाषाई शिक्षन की विवस्ता आपका श्रवन शक्ति हरास के लिए सही है निशक्ता पर रास्टे निती 2006 का प्रारूप भारत सरकार के किस विभाग द्वारा जारी किया गया पहला option है मानोससाधन वःविकास मंत्राले दूसरा है समाजिक नयाई वह अधिकारिता मंत्राले थर्ड है गरिह मंत्राले और लाष्ट है श्रम मंत्राले इसका अंसर भी समाजिक नया और अधिकारिता मंत्राल है इन्हों नहीं आपकी इसी विभाग ने निशक्ता पर रास्टे निटी 2006 का प्रारुप प्रारुम किया नेक्स्ट कुशन रास्टे निशक्ता निती मांसिक दिव्यांकों के लिए कहां सिक्षन की विवस्ता की संतुती करता है पहला अप्शन है समाने स्कूलों में दूसरा है मांसिक पुनरवास केंदर में तीसरा है घर पर और लास्ट है समधाई केंदरों में इसका अंसर भी मा मांसिक पुनरवास केंदर में? अगर रास्टे निशंकता नीती मांसिक दिव्यां के लिए बात करें, तो उनकी विश्टा कहां किए? मांसिक पुनरवास केंदर में. नेक्स्ट कुशन रास्टे निशंकता नीती 2006 में दिव्यांकों के लिए कैसी भाषा की संतुति की गई है पहला option है संकेतिक भाषा, दूसरा है मानकी की संकेतिक भाषा, तीसरा है समाने भाषा और लास्ट आपका मात्र भाषा इसका answer है D मात्र भाषा आपको पता है निशंक नीती दोजाज़चे के दिवयांकों के लिए कैसी भाषा की संतुती की है? मातरभाषा की बाद की है नेक्स्ट कुशन आपका है निशंग पर रास्टे नीती 2006 में अध्यापकों के लिए किस प्रकार की शिक्षन यंत्रों की सुविधा देने की बात कही गई है निशंग पर रास्टे नीती 2006 में अध्यापकों के लिए किस प्रकार की शिक्षन यंत्रों की सुविधा देने की बात की गई है निशंग पर रास्टे नीती 2006 में दिव्यापकों को उस शिक्षा में केवल तीन प्रकार की बात की गई है इसका पहला उप्षन है गेतों से दूसरा है रविना टेगूर की रचना से तीसरा है आपका समेधान से और लास्ट आपका बाइबल से इसका अंसर है भी रविना टेगूर की रचना से इन्हों टेगने बंद लिखा था उसी से NCF 2005 का मूल भाव लिया गया था नेक्स्ट कोशन NCF 2005 को सही स्वरूप देने का श्रे किसको जाता है पहला उप्षन है श्री यश्पाल को दूसरा है श्री अरुन सी महरा को तीसरा है शूर्शी रम्या वेंकर रविना टेगूर को तो इसका अंसर है श्री यश्पाल को NCF 2005 का आपका जो स्वरूप है उसका श्रे आपका श्री यश्पाल जी को जाता है Next question NCF 2005 कक्षा में अध्यापक 16 अनुपात कितना रखने की संतुती करता है यानि क्या आपका student ratio चीचर स्टूडेट रखा गया है पहला option है वन रेशियो 25, दूसरा option है वन रेशियो 20, थर्ड option है वन रेशियो 35 और लास्ट option है वन रेशियो 30, तो इसका answer है D, वन रेशियो 30, यानि 30 बच्चों पर एक टीचर, ठीक है, नेक्स्ट कुशन है, NCF के प्रमुख सुझाव नहीं है, पहला option है सूचना को ग्यान ना माना जाये दूसरा option मातब पिता चातरों से उनकी उम्र से अधिक की अपक्रियोग हो और लास्ट आपका सांस्कृतिक कार करिकरम सुंदर bers बूद पर अधारितो, तो इसका answer है C, सजावः प्रोसकार का नियमित प्रियोग हो ये इसको ज्राव नहीं है जबकि सूचना को ग्यान न माना जाए, माता पिता छातर से उनकी उम्र से अधिकी अपरिक्षा न करे और सांस्कितिक कारिकम सुंदर बुद्पाधारी तो यह आपका NCF का सुझाव है सविधान के किस अनुछेद में शिक्षा को मौली का धिखार माना गया है पहला उप्षण है 21A, दूसरा है 21B, तीसरा है 26A और लास्ट है 31A तो इसका अंसर है 21A, सविधान के 21A में अनुछेद में आपको शिक्षा को मौली का धिखार माना गया है नेक्स्ट कुशन, RCI के प्रमोकुदेशन नहीं है पहला उप्षण है दिवियानकों को प्रशिक्षित करने वाले संस्थान के मानक त्यार करना दूसरा है Pーナährवास के लिए अनुवर्ती शिक्षा को प्रोस्ताहन देना तीसरा है दिवियानकों के लिए समुचित पर्टेक्रम त्यार करना और लास्ट आपका वेबसाइक पुनरवास केंद्रों को जन शक्ति केंद्रों की रुप में विक्सित करना तो इसका अंसर ऐसी दिव्यांकों के लिए समुचित पर्टे करम त्यार करना और सभी इसके उदेशे हैं जबकि ये दिव्यांकों के लिए समुचित पर्टे करम त थर्ड है आपका श्री विश्वनात प्रताप सिंग और लास्ट आपका श्री राजिव गांदी तो इसका आंसर है भी श्री अटल विहारी बाचपाई के समयकाल में आपका SSA यानि की सर्व शिक्षा अभियान शुरू हुआ नेक्स्ट कुशन SSA की सरवादिक प्रमुकुदेशे क्या है पहला है आपका 6-14 वर्ष की बच्चों को अनिवारे और निशुख शिक्षा प्रतान करना दूसरा है शिक्षा को वेफसाई करन करना या वेफसाई परक बनाना थर्ड है आपका शिक्षा का निजी करन करना और लास्ट है समाविशी शिक्षा को सब के लिए सुरब बनाना तो इसका अंसर है ए 6-14 वर्ष के बच्चों को अनिवारे और निशुख शिक्षा प्रतान करना दूसरा है वेकल्पिक शिक्षा प्रावधान तीसरा है घर आधारी शिक्षा और लास्ट आपका ये सभी इसका अंसर एडी ये सभी सब शिशा अभियान द्वारा प्रस्तावी शिशा के आने प्रावधान में आपका शिशा गरेंटी स्कीम आजाएगा घर आधारी शिशा आजाएगा और वेकल पिक शिशा प्रावधान आएगा Next question डिसलेक्सिय का सही अर्थ है पहला option है सुनने में असमर्थता दूसरा option है देखने में असमर्थता तीसरा पैंसिल पकड़ने में अक्षमता और लास्ट है आपका गरेती अक्षमता पहला option है आपका एक और दो सही दूसरा है दूसरा और तीसरा तीसरा है आपका तीसरा और चौथा और लास्ट है आपका एक दो तीन इसका आंसर क्या होगा D, एक, दो और तीन, यानि सुदने में शम्ता, देखने में शम्ता और पैंसिल पकड़ने में अगर अगर शम्ता आती है तो वो डिसलेक्सिया होता है, गड़िती शम्ता क्या है आपका डिस कैलकुलिया से संबन देते हैं, चीक है, नेक्स्ट कोशन, निक्षक्तता पर आतास्ट नीती 2006 में किस स्थर पर पुनर्वास की योजना बनाई गई, पहला है बौधिक स्थर, दूसरा है शेक्षिक, तिसरा है आर्थिक और लास्ट समाजिक, इसका अंसर है भी 1, 2, 3, पहला आप्शन आपका क्या है 1, 2, 2, 3, तिसरा है 3, 4, और लास आपका 2, 3, इसका अंसर है B, 1, 2, 3, यानि आपका बौधिक स्थर, आपका शेक्षिक स्थर और आर्थिक स्थर आएगा, इसमें समाजिक स्थर नहीं आएगा इसका अंसर है A, 1, 3, 4, यानि पहला आपका ग्यान को बाहरी जीवन से जोड़ना, दूसरा है 6-14 वर्ष तक के बच्चों को निशुक शिक्षा देना, तिसरा है कक्षा का जीवन वातवरन, फोर्थ है आपका लचीला, मुल्यांकन और लास्ट आपका पुस्ता के इंदिर पाटे चरिया, पहला आपका 1, 3, 4, दूसरा है 1, 2, 3, तिसरा है 2, 3, 4, और लास्ट आपका 1, 5, तो इसका अंसर है A, 1, 3, 4, यानि पहला आपका ग्यान को बाहरी जीवन से जोड़ना, दूसरा है आपका कक्षा का जीवन वातवरन, और लास्ट है आपका लचीला पन, यान 6 question है, कक्षा में जीवन वातरवर्ण से आप क्या ततपर है या क्या समझते हैं, पहला आपक्षा में चात्रों का अध्यापक 大 rigor के दूसरा है सब कुछ छात्रों के अनुसार हो, तिसरा है चात्रा अध्यापक, दोनों को अपनी वात कहने का समाना, अफसर मिले और लास्ट आपको कक्षा में पाठेकरम के साथ सह सिक्षिक गतिवीद्या भी हो इसका पहला उप्षन है केवल तीन दूसरा है केवल चार तीसरा है तीन और चार और लास्ट है ये सभी तो इसका अंसर है C तीन और चार तीन में क्या है चाहत राध्यापक दोनों को अपनी बात कहने का समानफसर मिलना चाहिए मैं जो पढ़ा रही हूँ बच्चे को समझ में उनको स्वतनता देनी चाहिए कि वो अपनी बात रख पाए जो उन्हें समझ नहीं आ रहा है वो मुझसे पूछ सके तो उनको स्वतनता देनी चाहिए और समानफसर देना चाहिए कि तक वो अपनी बात कह पाए ठीक है और फोर्थ क्या है आपका कक्ष्या में पाठे करम के साथ सेक्षिक गतिवी दिया भी हो यानि कि आपकी और भी करिकुलम हो ठीक है पहला उप्षण है 1,4,3,2 दूसरा उप्षण है 1,2,3,4 तीसरा उप्षण है 4,1,3,2 और लास्ट रेइन में से कोई नहीं तो इसका अंसर है A सही सबसे पहले आपका बादिच्छात्र में आत्मिद्वाता की भावना को पैदा करना होता है फिर उन बच्चों को समाज की मुखेधारा से जोड़ना फिर बादिच्छात्र का पूर्नरवास और लास्ट में आपका प्रजातांत्रिक मुल्यों का प्राप्ति होता है नेक्स्ट कोर्शन हम लोग मैस्दा फॉलाइंग करेंगे इसको आप देख लें पहले मैं A, B, C, D बता जेती हूँ उसके बास उसकी सूची बताऊंगी पहले आपका रास्टे शिक्षर नीती का संसोदे रूप दूसरा आपका NCF तीसरा है निशक्षर नीती और लास्ट है निशक्षर व्यक्ति अधिनियम और आपके सूची में क्या है 2005, 1995, 2006, 1992 और 2002 इसमें आपके option है 3214 दूसरा option है 4213 तीसरा option है 3512 और लास्ट आप्षन है 4123 इसका answer है D, सही यानि कि रास्टे शिक्षर नीती का संसोदे रूप आपका कवाया 1992 में NCF आपका 2005 में आया निशक्तों का रास्टे नीती आपका 1995 में आया और निशक्त व्यक्ति अधिनियम आपका 2006 में आया इसे भी आप लोग याद रखेंगे और भी हम कुछ मैस्ट फॉलिंग कोशिन करते है चैसे सरुशिक्षा अभियान रास्टे शिक्षा नीती निशक्त पर रास्टे नीती भारते पुर्णवास परिशत अधिनियम इसकी सूची में है 2006, 1992, 2002, 1986 और 2005 इसमें ऑप्शन है 3412, दूसरा ऑप्शन है 5432, तीसरा ऑप्शन है 4523 और लास्ट ऑप्शन है 1253, इसका अंसर है 3412, यहनि कि सर्व शिक्षा अभियान कब आया आपका? 2002 में, वो अप्लाई हो गया था ठीक है, 2000 में आगया था 2002 में उसको अप्लाई कर दिया था उसके वाद से आपका रास्टे शिक्षा नीती कब आई थी? 1986 में फिर आपका आया है निशक्ता पर रास्टे नीती अभी हमने पढ़ा 2006 में फिर आपका आता है भारती पुन्रवास परिवशत अधिनियम, यह कब आया है आपका? 1992 में, यह भी डेट्स आपको याद रखनी है एक और मैस्दा फॉलिंग कर लेते हैं हम लोग RCI यानि की Rehabitation Council of India दूसरा है UNCRPD फिर आपका है निशक्त विक्तिय अधिनियम और लास्ट आपका निशक्ता पर रास्टे नीती इसमें आपके options है दिव्यांकों के मौलिक अधिकारों की सुरक्षा दूसरा है निशक्तों के कल्यान हेतु विदिक सहायता थर्ड है दिव्यांकता का निवारन वा पुनरवास और लास्ट है दिव्यांकों का पुनरवास इसमें option है 4123 दूसरा option है 3214 तीसरा option है 1234 और लास्ट option है 4312 इसका answer है 4123 यानि की आपका RCI किस से सम्मंदित है दिव्यांकों के पुरनरवास से समंदित है फिर आपका UNCRPD जो की आपका दिव्यांकों के मौलिक अधिकारू की श्रक्षा की भात करता है फिर आपका निशंग विक्ति अधिनियम हमने अभी पढ़ा था तो वो किस से समंदित है आपका? निशंगता के राष्टे निती आपका समंदित किसे दिव्यांका के निवारन और पुरनरवास से समंदित है ऐसी हम लोग एक और मेजदा फॉलिंग करते है जो कि आपका डिसलेक्सिया से समंदित है दिश्यात्मक डिसलेक्सिया शर्वनात्मक डिसलेक्सिया काइनेस्थिक डिसलेक्सिया और डिसकैलकूलिया तो इसमें आपके जो सूची है दूसरी उसमें देख लीजे वर्ग या अंक उल्टा दिखना दूसरा है सुनने में असमर्थता तीसरा है लिखने में समस्या और लास्ट आपका गडित अधिगम में कठनाई तो इसका अंसर है इसमें आपके options है 1,2,3,4 दूसरा है 2,1,3,4 तीसरा है 3,1,2,3 और last है 4,2,1,3 तो इसका अंसर क्या है ए सही है यानि कि आपका दिश्रात्मक आपका क्या है आप जब सही से देखते नहीं हो तो क्या है वर्ग या अंक उल्टा दिखना वो देखने में दि आपके movement से फिर डिस के लिए आपको पता है गड़ित अधिगंद के कटनाई अगर आ रही है तो डिस केलकुलिया है यह मैजदा फॉलिंग भी आप लोग दिहान से देखेंगे और भी हमनों मैजदा फॉलिंग कर लेते 1987 में क्या हुआ था 1992 में 1995 और 1999 इसमें आपके अलग स अधिनियम तो इसके हमले options देख लेते 2314 दूसरा है 4231 तिसरा है 3124 और लास्ट आपका 1342 इसका answer है 2314 यानि की आपका A2 से मिला या 1997 आपका मांसिक स्वास अधिनियम से संबंदित है 1992 आपका भारती पुनवास परिश्यत अधिनियम से संबंदित है फिर आपका लास्ट है आपका 1999 जो कि आपका स्वालिंता प्रमस्तिक अंगात या मांसिक मंदता या बहुन निश्यता से पीड़ित वक्तियों है तू रास्ट नियास अधिनियम है इसे भी आप याद रखेंगे और भी हम लोग कोशन करेंगे जो कि आपका match the following से संबंदि अनुष्यत 51 A फिर अनुष्यत 21 A इसको हम लोग देखेंगे इसके सूची में हम देख लें तो जीनी का मौली का अधिकार शिकषा का अधिकार तो इसका option है आपका 1256, दूसरा है 6534, थर्ड है आपका 1254 और लास्ट है आपका 6432, तो इसका answer है A, 1256, वन किसे यानिका अनुचे 21 आपका किसे समधित है, जीने के मौनिक अधिकार से समधित है, अगर हम अनुचे 45 की बात करें तो शिक्षा का अधिकार इसे समधित है, अग 6621, एक ही बात करें तो वो 6-14 वर्ष के बच्चों के लिए शिक्षा का मौनिक अधिकार है, तो इसको भी धियान रखेंगे, नेक्स्ट कोशन, आज का लास्ट कोशन है आपका, विद्याले स्तर की शिक्षा, वालिकाओं और समाज के समाजिक रूप से पिश्रे वर के लि नेशल को और अनिवारे शिक्षा की निटि को लागू करती है, तो यह धियान किस से समबंदित है, समता और समबानता, तो यह तो था आपका लास्ट कोशन, आपने देखा कि मैंने डिस्क्राइब भी कर दिया, आपको टॉपिक उसके बाद से आपने कोशन भी देखा, इस शुरू से लेका लाज तक वीडियो को देखना है, मिर्शा सर का इस से टॉपिक समधने कोशिन्स हैं, इसको भी आप देख लेंगे, डिस्क्राइब भी सर ने बहुत चीत किया वा है, उसको भी आप देख लेंगे, दोनों चीजों का आप देखेंगे, आपको पता चलेगा क कि आपको कितना समझ में आया, ठीक है, अगर मेरा प्रयास आपको अच्छा लगे, तो इसे लाइक कीजिए, शेर कीजिए, कमेर जरूर कीजिए, और कोई टॉपिक आकर आपको रुखता है, आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो आप टेलिग्राम से भी जोल सकते हैं, उसम में आप कोशन दे सकते हैं, जब हम इस समय मिलेगा, तो हम उसका अतर दने की कोशिश करेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद,